हाय दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मेरे YouTube channel solution with Shahid में। दोस्तों आज का जो वीडियो है, जो टॉपिक लेके आया हूँ आपके सामने, वो है Epson printer L इकतीस दस का communication error. जी दोस्तों, ये है, होता क्या है कि कभी-कभी हमारा प्रिंटर जो है इंक पैड जो है वेस्ट, मतलब इंक पैड काफ़ी भर जाता है और सर्विस रिक्वायर्ड ही मांगता है। Epson प्रिंटर्स में अक्सर ये होता है कि ये सर्विस रिक्वायर्ड मांगने लगता है। तो उस हालत में क्या करेंगे, तो उसमें सिंपली होता है कि उस प्रिंटर के मॉडल नंबर के हिसाब से प्रिंटर का रीसेटर डाउनलोड कर लेते हैं हम लोग गूगल से, और रीसेटर को चला देने से हमारा प्रिंटर जो होता है वो फिर फ्रेश हो जाता है और उसमें जो रेड लाइट ब्लिंक करता है वो दोनों एक साथ में, वो ऑटोमेटिक जो है एरर हो जो है वो रिसोल्व हो जाता है, ठीक हो जाता है। लेकिन कभी-कभी ये होता है कि आप प्रिंटर आपका जो है रेड लाइट दोनों शो कर रहा है, ब्लिंक कर रहा है और आप रीसेटर चला भी दिए, लेकिन चला रहे हैं तो वो ले नहीं रहा है, उसमें एरर दिखाने लगता है, communication error दिखाता है। तो उस हाल में क्या करेंगे, तो ये वीडियो जो है आज उसी टॉपिक पे होने वाला है। तो चलिए देर न करते हुए मैं आपको अपने सिस्टम पे ले चलता हूँ और यहाँ मैं दिखाता हूँ, ये मेरा प्रिंटर है। देखिए यहाँ जो है ये प्रिंटर, ये देखिए मैं इसको ऑफ़ कर रहा हूँ और फिर ऑन किया तो भी जो है मेरा रेड लाइट जो है ब्लिंक कर ही रहा है। तो आते हैं इधर सिस्टम पे और मैं अपना रीसेटर जो है ऑन ओपन करके रखा हूँ पहले से ही ऑलरेडी। ये आप रीसेटर जो है डाउनलोड कर सकते हैं गूगल से, और इसको मैं डबल क्लिक करूँगा और इस, इस तरह का एक विंडो खुलेगा। और यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, पार्टिकुलर एडजस्टमेंट, ये सिंपली जो है इसे करना होता है। यहाँ पे क्लिक करेंगे और देखते हैं नीचे आएंगे यहाँ पे, और यहाँ पे वेस्ट इंक पैड काउंटर, इसी पे क्लिक करना होता है, तब जाके आपका प्रॉब्लम सोल्व होगा, ब्लिंक ख़त्म होंगे। तो यहाँ पे देखिए ऊपर में दो ऑप्शन होता है, तो चेक करना होता है, दोनों को चेक कर लेते हैं और सिंपली जो है नीचे में आएंगे और चेक जो ऑप्शन है उसको क्लिक करेंगे। तो देखिए प्रॉब्लम यही आ रहा है, पहले नहीं आता था इस सब चीज़ में, लेकिन ये जो प्रॉब्लम है communication error, error कोड इतना इतना करके आ रहा है, कई सारे एरर्स होते हैं। तो क्या करें, तो यहाँ पे देखिए फिर एक बार क्लिक करते हैं, कोशिश करते हैं फिर दोबारा करने के लिए, लेकिन फिर दोबारा भी नहीं हुआ। इससे पहले मैं एक बार अपने प्रिंटर को सिंपली कर चुका था, लेकिन इस बार नहीं हो रहा है। तो सोचा कि इस पे वीडियो बना के दिखाएं आपको कि इसको किस तरह से हटाएंगे। ये प्रॉब्लम काफ़ी बड़ा ही दिख रहा है और छोटा भी है, लेकिन इसको अगर जो नहीं जानता है उसके लिए काफ़ी बड़ा है। तो सिंपली हम लोग यहाँ पे आके देखिए यहाँ पे कंट्रोल पैनल को ओपन करेंगे अपने, ये क्लिक करते हैं कंट्रोल पैनल को, और यहाँ पे जो है अपना प्रिंटर्स एंड डिवाइस जो ऑप्शन होता है, यह डिवाइस एंड प्रिंटर्स, इस पर क्लिक करेंगे।
और यहाँ पे अपने प्रिंटर को सेलेक्ट करेंगे, अपना जो प्रिंटर होगा, तो हमारा इकतीस दस प्रिंटर है, इसको राइट क्लिक करेंगे उस पर और यहाँ पे आएंगे प्रिंटिंग प्रेफरेंस पे, क्लिक किए इसको। यहाँ पे हमारा एक ऑप्शन खुल के आ गया, यहाँ इसको मेंटेनेंस पे क्लिक करेंगे और राइट साइड में आएंगे यहाँ पे नीचे वाले में मॉनिटर प्रेफरेंस, तो मॉनिटरिंग प्रेफरेंस में क्लिक करेंगे उसके आइकन पे और यहाँ से जो है देखिए हमारा एक यहाँ पे ऑफ दिखा रहा है, communication error जो है ऑफ है, इसको मैं एक बार ऑन कर ले रहा हूँ, ऑफ था पहले। और यहाँ से नीचे आके ओके करेंगे, ओके कर लिया। यहाँ से देखते हैं फिर अपना रिसेटर को ऑन करते हैं और यहाँ से फिर जो है चेक करते हैं और देखते हैं कि ये काउंटर हमारा काउंट कर रहा है कि नहीं। चेक करेंगे तो फिर भी जो है ये एरर दिखा रहा है। पहले जो था अनचेक था वो हमारा प्रेफरेंस में तो भी एरर आ रहा था, उसको चेक कर दिया तो भी एरर आ रहा है। तो भाई क्या प्रॉब्लम है, अब तो ये काफ़ी समझ से बाहर हो रहा है। यहाँ पे तो जाहिर सी बात है पहले अनचेक था, फिर इसको चेक कर दिया तो भी वही एरर आ रहा है हमारे रिसेटर में। तो यहाँ पे अनचेक करते हैं एक बार और फिर आते हैं वहाँ पे और फिर कोशिश करते हैं एक बार कि ये हो जाए, लेकिन फिर भी ये एरर का एरर ही दिखा रहा है। तो ये तो काफ़ी समझ से परे लग रहा है। दोनों ऑप्शन मैं चूज करके कर दिया लेकिन नहीं हो रहा है दोनों में से कोई भी। तो अब इसमें क्या करेंगे, तो इसका एक हल है मेरे पास। देखिए एक बार और दिखाते हैं इसको। यहाँ पे अनचेक है, इसको बाय डिफ़ॉल्ट भी कर देते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट जो प्रिंटर का सेटिंग होता है वो भी हो जाए कि प्रॉब्लम ना हो। हालांकि मैं पहले से अपने जो उसका जो है केबल भी जो है मैं निकाल के और प्लग अनप्लग करके भी देख चुका था, कोई प्रॉब्लम हल नहीं हुआ। तो ये भी देखिए, ये भी मैं कर दिया, अनचेक किया और फिर चेक करके भी ओके करके यहाँ पे चेक कर रहा हूँ फिर दोबारा कि हो रहा है कि नहीं। तो भी देखिए ये communication error दिखा ही रहा है। तो इसका सिर्फ एक ही हल है, जो अपना यहाँ पे आएंगे अपने मेन पेज, पेज पे और यहाँ से जो है पोर्ट जो है ये प्रॉब्लम यहीं से आता है। यहाँ पे जो है हमारा अपना प्रिंटर का सिलेक्ट करेंगे और फिर पार्टिकुलर एडजस्टमेंट मोड पे जाएंगे। अब जो है नीचे आएंगे, यहाँ पे waste ink pad counter click करते हैं, ओके कर लेते हैं यहाँ से। फिर दोबारा हमारा वही ऑप्शन खुलेगा, यहाँ पे चेक करेंगे और यहाँ से चेक पे जैसे ही क्लिक करके देखते हैं कि होता नहीं है। ये तो हो गया, ये मैजिक हो गया। देखिए यही से प्रॉब्लम था, ये देखिए दोनों चीज़ आ गया। अब इसको हम लोग चेक करेंगे दोबारा और इंटलाइज पे क्लिक करेंगे तो हमारा जो है प्रिंटर का सारा जो है एरर ख़त्म हो जाएगा एक झटके में ही। इसको ओके कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे दिखा रहा है please turn off the printer. <clears throat> तो हम लोग अपने प्रिंटर को अभी ऑफ़ करते हैं। देखिए मेरा प्रिंटर है अभी ब्लिंक कर रहा है रेड लाइट, इसको ऑफ़ करते हैं। ऑफ़ करेंगे तो ये हमारा जो प्रिंटर का जो एरर दिखा रहा था ऑटोमेटिक गायब हो जाएगा। देखिए यहाँ दिखा रहा है, इसको टर्न ऑफ ओके कर देते हैं और ये कुछ शो कर रहा है, इसको भी <clears throat> ओके करेंगे। पहले प्रिंटर को अपने जो है इसको ओके कर लेते हैं, फिर प्रिंटर को ऑन करेंगे और देखते हैं कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है कि नहीं। तो देखिए हमारा प्रिंटर ऑन हो चुका है अभी, और साइड में जो दोनों लाइट जो है ब्लिंक कर रहा था, रेड लाइट, वो अभी नहीं कर रहा है। इसका मतलब कि आपका प्रिंटर है जो रिसॉल्व हो, हो चुका है, आपका प्रिंटर रेडी है काम करने के लिए। अब आप आराम से काम कर सकते हैं, एरर का कोई भी इश्यू नहीं है। देखिए एक बार और मैं इसको ऑफ करके ऑन कर रहा हूँ, बिल्कुल ही सही हो गया है मेरा प्रिंटर। दोस्तों आप लोग साथ भी अगर इस तरह से प्रॉब्लम हो तो अगर रिसेटर से नहीं प्रॉब्लम जा रहा है, वही एरर दिखा रहा है communication error, तो आप जो है रिसेटर के पहले पेज पे आएंगे और वहाँ से नीचे से मोड को अपने प्रिंटर को सिलेक्ट करेंगे और तब वेस्ट इंक पेन काउंटर पे क्लिक करेंगे और चेक करेंगे तो आपका प्रॉब्लम बिल्कुल ही सेव जो सॉल्व हो जाएगा और आपका प्रिंटर सही हो जाएगा। तो दोस्तों कैसा लगा आज का हमारा वीडियो, ज़रूर मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मेरे वीडियो को शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक कि सारे लोग फ़ायदा उठा सकें, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिससे कि मेरा हौसला और बढ़े। Thanks for watch.